आज के इस वीडियो में सामान्य ज्ञान का बयालीसवां भाग लेके आ रहे हैं और यहाँ पे हम 10,000 gk and gs को कवर करते हैं। ये सारे क्वेश्चन आपके पिछले साल के पेपर हैं, अगर आप चाहें तो इसका पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। ये आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद महत्वपूर्ण होगा। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको ये ऐप डाउनलोड करना होगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, उसके बाद बेल आइकन दबाएं, उसमें ऑल सेलेक्ट करें, इसी तरह की बेहतरीन वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए 50 क्वेश्चन आएंगे, एक समय पर आपके सामने एक क्वेश्चन होगा, चार विकल्प और आपको अपना उत्तर कमेंट करके बताना होगा 5 सेकंड में। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये क्वेश्चन जहाँ जहाँ पर भी पूछा गया होगा उसको आप नीचे देख पाएंगे। तो आप इस वीडियो को एक टेस्ट के रूप में लें, ये आपको ज़्यादा फायदा देगा। शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि जब भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद खाली हों तो उनका काम कौन करेगा। बड़ा मतलब महत्वपूर्ण और आसान सा क्वेश्चन है कि मतलब कभी ऐसा हो जाए कि जब भारत के राष्ट्रपति मतलब कि पद पे ना रहे, पद पे ना रहने का मतलब कि उनकी मृत्यु हो जाए, ठीक है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, अचानक से अगर ऐसा होता है तो क्या होगा। तो देखिए इसके लिए आपको दो आर्टिकलों को पढ़ना पड़ेगा। इसमें से जो पहला आर्टिकल है ये आर्टिकल है 65। 65 आर्टिकल ये कहता है कि अगर राष्ट्रपति अपने पद पे नहीं है तो उनके जगह पे उपराष्ट्रपति काम करेगा, मतलब ये पावर देता है वाइस प्रेसिडेंट को। इसके अलावा जो अगला आर्टिकल है ये है आर्टिकल 68। 68 कहता है कि अगर उपराष्ट्रपति भी ना हो तब उस जगह पे कौन रहेगा, तो ये रहेंगे भारत के मुख्य न्यायाधीश। लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन और बन जाता है कि बताइए कि अगर राष्ट्रपति ना हो, उपराष्ट्रपति भी ना हो और भारत के मुख्य न्यायाधीश भी ना हो, मुख्य न्यायाधीश कहने का मतलब कि सुप्रीम कोर्ट के, तो अगर उस कंडीशन में मुख्य न्यायाधीश भी ना हो तो जो भी वरिष्ठ न्यायाधीश होगा, क्योंकि आप सुप्रीम कोर्ट की बात करें इस समय तो मैक्सिमम 34 लोग होते हैं, मतलब 34 न्यायाधीश होते हैं वहाँ पे, ये मुख्य न्यायाधीश को जोड़ करके है। पहले ये संख्या 31 हुआ करती थी, लेकिन यहाँ पे 3 की वृद्धि की गई। तो यहाँ पे सबका एक क्रम होता है, मतलब कि जो सबसे वरिष्ठ होते हैं वो सी जी आई होते हैं, उनके बाद उनके बाद इस तरह। तो अगर पहले वाले नहीं है तो दूसरे वाले को भी इनके जगह पे काम करने को भेजा जा सकता है। ये क्वेश्चन एसएससी, इनकम टैक्स, आ, इसके अलावा सीजीएल, टायर 1, सब इंस्पेक्टर कई बार पूछा गया है, कितना महत्वपूर्ण है आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से राष्ट्रपति की कौन सी क्षमादान शक्ति के तहत दंड की प्रकृति को बिना बदले उसकी अवधि को कम कर जाती है। मतलब कि होता क्या है कि अगर किसी को सज़ा दी गई है तो प्रेसिडेंट चाहे तो आ, जो सज़ा है उसको वही रखेंगे, लेकिन उस सज़ा को का जो टाइम पीरियड है, मतलब पहले सज़ा थी 14 साल की, बाद में इसको कर दिया गया 5 साल। तो ये जो किया जाता है इसको कहते क्या है, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है।
इसे कहते हैं, बताइए। यहाँ पे देखिए इसके लिए सही उत्तर होगा परिहार। देखिए इसको कई नामों से जाना जाता है, प्रलंबन कहा जाता है, परिहार कहा जाता है। तो इसका मतलब ये होता है कि उसकी सज़ा को कम कर देना। और जो प्रेसिडेंट को ये पावर मिलता है ये मिलता है आर्टिकल 72 में, आर्टिकल 72 में। तो ये भी आप ज़रूर याद रखें। भारत के उपराष्ट्रपति कौन होते हैं? यह है आपके विकल्प, पाँच सेकंड का समय और ये आपके एग्जाम। देखिए भारत का जो उपराष्ट्रपति होता है ये राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है। आप एक चीज़ अच्छे से समझ जाइए, ये है लोकसभा जिसमें होते हैं मैक्सिमम पाँच सौ बावन लोग। यहाँ पे जब पाँच सौ बावन में से जो भी मेंबर चुन करके आएंगे, मतलब पाँच सौ बावन के बावन नहीं आते हैं, पाँच सौ चालीस, तिरालीस, तीस इसी तरह आते हैं। तो जब भी ये लोग चुन करके आएंगे तो इनमें से एक व्यक्ति को, मतलब इन्हीं में से एक व्यक्ति को, इससे बाहर का नहीं, इनमें से एक व्यक्ति को स्पीकर बनाया जाएगा। इसके अलावा चाहे तो एक डिप्टी स्पीकर भी बना सकते हैं, ताकि जब ये काम पे ना रहें, छुट्टी पर रहें, तो उनकी जगह पे ये काम करें। और यहाँ पे है ये राज्यसभा। राज्यसभा में जो मैक्सिमम मेंबर होते हैं 250 होते हैं। यहाँ पे जो व्यक्ति चुन करके आएगा या फिर ये लोकसभा होगी, ये पाँच साल के लिए होती है और व्यक्ति भी पाँच साल के लिए चुन के आता है। यहाँ पे जो व्यक्ति चुन करके आएगा वो छः साल के लिए आएगा। और जो राज्यसभा का अवधि है ये कभी नहीं ख़त्म होता है, मतलब राज्यसभा कभी भी विघटित नहीं की जा सकती है। तो यहाँ पे जो ढाई सौ लोग चुन करके आएंगे, ये ऐसा इसका सिस्टम बनाया गया है कि एक तिहाई लोग दो साल में चुन कर आते हैं और उतने ही रिटायर हो जाते हैं। तो होता क्या है कि इसका जो चेयरमैन होगा ये वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। मतलब आपने देखा कि लोकसभा में तो उसी में से होगा, लेकिन राज्यसभा में ऐसा नहीं है, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर दूसरा सही होगा। ये क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है आप देख सकते हैं। राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्यों को नामित किया जाता है? बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है, देखिए ये बहुत बार पूछा गया है, तो तुरंत अपना उत्तर कमेंट करके बताइए। देखिए हो सकता है कि आप इस वीडियो को लाइव होने के बाद देख रहे हो, तो आप चाहे जब भी देख रहे हो, फिर भी आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में जा करके अपना उत्तर कमेंट करके बता पाएंगे। यहाँ पे इसके लिए सही उत्तर होगा बारह। लेकिन अगर आपसे पूछ दे कि बताइए कि लोकसभा में कितने लोगों को नामित कर सकते हैं, तो लोकसभा में केवल दो लोगों को, वो भी अगर ज़रूरी लगे तो, ज़रूरी नहीं लगे तो नहीं करेंगे, लेकिन अगर लगे तो कर सकते हैं। लेकिन राज्यसभा में बारह लोगों को नामित कर सकते हैं। पॉकेट वीटो में भारत के प्रेसिडेंट किसी विधेयक को कितने समय के लिए अपने पास रख सकते हैं? ये क्वेश्चन है, बताइए। देखिए पॉकेट वीटो का मतलब ये होता है कि पहले आप इस तरह समझिए कि कोई भी चीज़ कानून कब बनता है, पहले या तो लोकसभा या फिर राज्यसभा, फिर राज्यसभा या फिर लोकसभा, मतलब दोनों में जाना ज़रूरी है। इसके बाद पास होने के बाद प्रेसिडेंट के पास जाएगा और उनकी साइन होने के बाद वो कानून बन जाता है। कई बार क्या होता है कि अगर राष्ट्रपति उस पर, राष्ट्रपति के पास जो भेजा गया है साइन करने के लिए, ना तो उस पर वो साइन करते हैं ना ही उसे वो रिटर्न करते हैं, तो कहा जाता है कि उन्होंने न तो अस्वीकार किया है ना लौटाया है और उसको अपने पास रख लिया है। तो ये उनको अपने पास रखने का जो पावर है ये अनिश्चित काल के लिए है, मतलब अनिश्चित काल के लिए वो इसे अपने पास रख सकते हैं। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है कि भारत के छठवें राष्ट्रपति कौन थे? यहाँ पे देखिए थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है। छठवें राष्ट्रपति का नाम बताना है, सिक्स प्रेसिडेंट जो कि निर्विरोध चुने गए। वैसे आप देखते हैं कि भारत में इस समय तो ऐसा कम ही होता है कि कोई निर्विरोध चुना गया हो। इसके लिए सही उत्तर होगा राष्ट्रपति डॉक्टर नीलम संजीव रेड्डी। नीलम संजीव रेड्डी का अगर आप कार्यकाल देखेंगे तो ये चुने गए थे 1977 में और कार्यकाल पूरा किया इन्होंने बयासी तक। आ, ये मतलब कि निर्विरोध थे, इनके सामने कोई नहीं था। थे लोग थे, ऐसा नहीं कोई नहीं था, लोग थे लेकिन उनका पर्चा खारिज हो गया। अगला है कि यदि प्रेसिडेंट त्याग पत्र देना चाहे तो वो त्याग पत्र किसे संबोधित करेगा, बताइए। ये क्वेश्चन कितना महत्वपूर्ण है, आप इसे देख करके इसका अंदाज़ा लगाइए। ये केवल एसएससी का है, इसके अलावा रेलवे, स्टेट लेवल के एग्जाम कहाँ कहाँ कितना बार पूछा गया होगा उसकी कोई गणना ही नहीं है। देखिए जैसे हम कोई लेटर लिखते हैं तो मान लीजिए अगर हम प्रिंसिपल के लिए लिखते हैं तो यहाँ पे लिखते हैं कि सेवा में प्रधानाचार्य, ठीक है, या फिर किसी को लिख रहे हैं तो उसका यहाँ पे नाम लिखते हैं। तो अगर प्रेसिडेंट अपना त्याग पत्र देना चाहे तो किसको देगा, तो ये देंगे उपराष्ट्रपति को, वाइस प्रेसिडेंट को। लेकिन अगर वाइस प्रेसिडेंट अपना त्याग पत्र देना चाहे तो ये किसको देंगे, तो ये भी ये देंगे प्रेसिडेंट को। मतलब ये दोनों लोग अपने में लेन देन करते हैं, ठीक है। अब होता क्या है कि यहाँ पे एक क्वेश्चन और बनता है कि बताइए कि किस आर्टिकल में ये कहा गया है कि राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देगा, तो ये कहा गया है आर्टिकल 56 में, आर्टिकल 56 में। अगला है कि यदि आंग्ल भारतीय समुदाय को लोकसभा में पर्याप्त प्रतिनिधित्व प्राप्त ना हो तो समुदाय के दो सदस्यों को नामित किया जा सकता है, किसके द्वारा? हमने इसी को बताया था आपको, अगर याद हो आपको तो वो देखिए यहाँ पे लोकसभा में दो लोगों को नामित किया जा सकता है, प्रेसिडेंट करता है, लेकिन ये जरूरी नहीं कि हर बार करे। अगर जो आंग्ल भारतीय समुदाय है उनको प्रतिनिधित्व ना मिला हो तब किया जाता है। आंग्ल भारतीय क्या होता है, देखिए अंग्रेज चले गए 1950 में पूरी तरह से, मतलब सैंतालीस में ही चले गए थे, लेकिन पूरी तरह से बात करें तो 1950 में। अब यहाँ पे आ, सभी अंग्रेज एक ही जैसे नहीं थे, कुछ अंग्रेज ऐसे भी थे जिनको इंडिया अच्छा लगा और यहाँ पे रुक गए, उन्होंने अपना देश में वे लोग नहीं गए और यहीं पे वो लोग रुक गए। तो अब वो आंग्ल भारतीय हो गए हैं इस समय तक, जब हम सत्तर साल बाद इसकी बात कर रहे हैं तो तो उनको प्रतिनिधित्व देने के लिए ये किया जाता है। सही उत्तर होगा प्रेसिडेंट। अगला है कि भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए कितनी उम्र सीमा होनी चाहिए? मतलब कि अगर आपको लगता है कि आपको राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना चाहिए तो आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए कम से कम, बताइए। बड़ा आसान क्वेश्चन है। देखिए, इसके लिए सही उत्तर होगा पैंतीस साल। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए पैंतीस साल होना चाहिए, उपराष्ट्रपति के लिए भी पैंतीस साल होना चाहिए, राज्यपाल के लिए भी पैंतीस साल होना चाहिए। चलिए, क्या आप बता सकते हैं कि प्रधानमंत्री के लिए कम से कम कितना होना चाहिए? प्रधानमंत्री के लिए बताइए। यहाँ पे हम पाँच सेकंड रुके हैं, फिर यहीं पे हम आपको बता के जाएंगे। देखिए, प्रधानमंत्री बनने के लिए आपको लोकसभा या फिर राज्यसभा का मेंबर बनने लायक होना होगा, या तो आप मेंबर हैं या फिर आप में वो सारे क्वालिटी हैं जो कि आपको मेंबर बना सके। अब लोकसभा की बात करें तो पच्चीस साल, राज्यसभा की बात करें तो तीस साल। यहाँ पे हमने पूछा था कि कम से कम उम्र यानी कि पच्चीस साल। भारत के किस संवैधानिक अधिनियम में मतदान करने की व्यवस्था थी जो कि घटा करके इक्कीस से अठारह कर दी गई? मतलब पहले इक्कीस साल के लोग मतदान करते थे, बाद में उसे अठारह कर दिया गया। पूछा गया है कि किस संविधान संशोधन में ये किया गया, तो ये किया गया था इकसठवें संविधान संशोधन में। आ, इसके लिए आर्टिकल 326 में बताया गया है चुनाव के बारे में। तो इकसठवें संविधान संशोधन में कहा गया कि नहीं, अब 21 साल नहीं होना चाहिए, अगर आप 18 साल के भी हैं तो चुनाव मतदान दे सकते हैं। आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन है कि भारत के संविधान के तहत कितने प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था की गई है, कितने तरह के आपातकाल लगाए जा सकते हैं भारत में? ये क्वेश्चन दो तीन बार पूछा गया है केवल एसएससी में। इसके अलावा कितने बार पूछा गया होगा उसकी कोई गणना नहीं है। भारत में तीन तरह के आपातकाल लगाए जा सकते हैं, कौन कौन? आर्टिकल तीन सौ बावन, आर्टिकल तीन सौ छप्पन और आर्टिकल तीन सौ क्या साठ। ये तीन होता है, जैसे कि युद्ध के समय, बाहरी आक्रमण के समय, राज्य में और वित्तीय आपत्ता। मतलब कि ये होगा युद्ध के समय, ये होगा ये राज्य में लगता है राष्ट्रपति शासन, और ये होता है वित्तीय। अगला है कि जब सरकार के विभिन्न अंगों के बीच सत्ता का बंटवारा हो तो उसे क्या कहा जाता है, बताएं। दो सेकंड में बताने की कोशिश करिए। इसको कहते हैं अधिकारों का विभाजन यानी कि वितरण। आगे बढ़ें तो अगला क्वेश्चन है कि भारत में स्वतंत्रता की कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो चुकी है? राष्ट्रीय आपातकाल कितने बार लगाया जा चुका है अभी तक स्वतंत्रता के बाद?
तीन बार। कितने बार? तीन बार। दो से तीन सेकंड और आपको अपना उत्तर बता देना है, ठीक है। पहली बार कब लगा था? उन्नीस सौ बासठ में। क्यों लगा था? चाइना से युद्ध चल रहा था। दूसरी बार लगा था उन्नीस सौ इकहत्तर में। क्यों लगा था? पाकिस्तान से युद्ध चल रहा था। तीसरी बार कब लगा था? उन्नीस सौ पचहत्तर में। क्यों लगा था? ये इंदिरा गांधी ने लगाया था। इसको काला दिवस के रूप में भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन है कि भारत के प्रधानमंत्री को निम्नलिखित में से कौन नियुक्त करता है? किसके पास ये पावर है कि उनको नियुक्त कर दे? बताइए तुरंत। देखिए, ये पावर मिलता है प्रेसिडेंट के पास। हालांकि प्रेसिडेंट अपने मन से किसी को भी नियुक्त नहीं कर सकते हैं। जो बहुमत दल का नेता होता है, मतलब जब नए लोकसभा चुन के आती है, बहुमत दल का जो नेता होता है उसको बना सकते हैं, ठीक है। सही उत्तर होगा प्रेसिडेंट। निम्नलिखित में से कौन अनुसूचित क्षेत्रों में परिवर्तन करने के लिए संवैधानिक तौर पे सशक्त है? बताएं। तो इसके लिए सही उत्तर होगा भारत के प्रेसिडेंट। अनुसूचित क्षेत्र वो होते हैं जो कि संविधान की पांचवीं अनुसूचियों में रखा गया है और राष्ट्रपति इनको ही अनुसूचित क्षेत्र घोषित करता है। प्रेसिडेंट को ये पावर है, तो इसके लिए सही उत्तर होगा प्रेसिडेंट। भारत के राष्ट्रपति केवल किसकी लिखित सिफारिश पर राष्ट्रीय आपात स्थिति की उद्घोषणा जारी कर सकते हैं? अगर उनको लगाना हो तो कौन लिख करके देगा तभी लगा सकते हैं, अपने मन से नहीं। ये होता है मंत्रिमंडल। देखिए, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है या फिर ये आम सा क्वेश्चन है, कोई आपसे पूछ सकता है कि बताइए कि भारत में सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन है। अगर यही क्वेश्चन अमेरिका में पूछा जाए तो सही उत्तर होगा प्रेसिडेंट। उनके पास ज़्यादा पावर होती है, सबसे अधिक पावर होती है। लेकिन भारत में प्रेसिडेंट के पास तो बिल्कुल नहीं है। सबको लगता है कि प्रधानमंत्री के पास है, तो ये भी गलत है। सबसे अधिक पावर कैबिनेट के पास होता है। कैबिनेट मतलब कि जो मिनिस्टर होते हैं कैबिनेट, उनके पास, और वो भी एक किसी मिनिस्टर के पास नहीं, जितने भी कैबिनेट मिनिस्टर हैं सबको मिला करके, कैबिनेट केवल केवल कैबिनेट, राज्य वाले नहीं, तो कैबिनेट को मिलाकर। अगला है कि भारत के निम्नलिखित पदासीन उपराष्ट्रपतियों में से किसने राष्ट्रपति के पद के लिए चुनाव लड़ा और हार गए? बताइए। इसके लिए सही उत्तर होगा भैरव सिंह शेखावत। भैरव सिंह शेखावत जिन्होंने उपराष्ट्रपति पद पे होने के बाद राष्ट्रपति का चुनाव लड़े लगभग 2007 में, लेकिन वो हार गए। और इनको हराया कौन, क्या बता पाएंगे? 2007 में कौन प्रेसिडेंट बना था? उन्होंने ही इनको हराया और उनका नाम था प्रतिभा पाटिल।
प्रतिभा पाटिल। आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन है कि कौन सा राष्ट्रपति पहले आया और कौन सा बाद में, इस कालानुक्रम के अनुसार निम्नलिखित राष्ट्रपतियों के नाम बताइए। मतलब जो पहले आया उसको पहले लिखना है, जो बाद में आया उसको बाद में लिखना है। तो बताइए, फखरुद्दीन अली अहमद, जाकिर हुसैन, जस्टिस हिदायतुल्लाह, APJ Abdul Kalam. Arrange करिए फटाक से। अगर आपको आ, सबका डेट पता होगा लगभग में भी तो आप बता सकते हैं। अगर हम बात करें पहले फ़खरुद्दीन अली अहमद की, तो ये रहे उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर के उन्नीस सौ सतहत्तर तक, ठीक है। इसके बाद जाकिर हुसैन की बात करें तो जाकिर हुसैन रहे सड़सठ से लेकर के 69 तक। इसके अलावा अगर हम जस्टिस हिदायतुल्लाह की बात करें तो ये रहे उन्नीस सौ सड़सठ में ही थे और सड़सठ में ही 79 में थे और 79 में ही ख़त्म हो गए, क्योंकि ये एक जज थे जो कि कुछ समय के लिए बनाए गए थे। और जो अंतिम नाम बचा ए पी जे अब्दुल कलाम, तो ये 2002 में बने, 2007 तक रहे। तो अब तो आप इसे आसानी से अरेंज कर सकते हैं। आ, पहले होगा बी, मतलब कि ये, यानी कि बी वाला ये है, बी के बाद सी और सी के बाद ए और ए के बाद डी, यानी कि यही उत्तर सही होगा। आगे बढ़ते हैं तो भारत में पनडुब्बी में जल यात्रा करने वाले पहले राष्ट्रपति कौन थे? पनडुब्बी में बताइए। अभी तक अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो ज़रूर लाइक कर दें और ऐप डाउनलोड करिए, जहां पे जाके आप इसका पीडीएफ पा सकते हैं, इसको टेस्ट के रूप में ले सकते हैं। सही उत्तर होगा doctor A P J Abdul Kalam. आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन है कि जब एक या एक से अधिक राज्य विधानसभाएं भंग हो गई हो तो भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए चुनाव आयोजित करना उचित है। मतलब कि अगर राज्य विधानसभाएं भंग हो गई हो तो क्या भारत के प्रेसिडेंट के लिए चुनाव कराया जा सकता है या नहीं, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। दिल्ली पुलिस का ये पेपर है 2012 में, पेपर वन है ये। तो बताइए। देखिए, अगर ऐसी कंडीशन आती है तो चुनाव कराया जा सकता है। अगर किसी कारणवश वहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ है तो आराम से चुनाव आप करा सकते हैं, क्योंकि एक या फिर एक से अधिक विधानसभाओं की बात की गई है, सभी विधानसभाओं की बात नहीं की गई है। भारत के वित्त आयोग की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? वित्त आयोग, वित्त आयोग बनाया जाता है प्रेसिडेंट के आदेश के द्वारा। आर्टिकल 280 में इसके बारे में बताया गया है। तो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा जो अध्यादेश जारी किए जाते हैं उसके लिए संसद को क्या समय सीमा मिलती है, बताइए।
देखिए, होता क्या है कि किसी हम अगर आम कानून की बात करें तो पहले उसको लोकसभा या फिर राज्यसभा, फिर राज्यसभा या फिर लोकसभा, मतलब कि दोनों में एक एक बार, इसके बाद प्रेसिडेंट का साइन होने के बाद वो कानून बनता है। लेकिन जब ये लोक और राज्यसभा की बात करें तो ये साल भर में लगभग दो से तीन बार होते हैं। तो कभी ऐसा हुआ कि ये लोग सेशन में नहीं है, मतलब कि लोकसभा और राज्यसभा, और उस समय कोई कानून बनाना हुआ ज़्यादा ज़रूरी, तो उस कंडीशन में ये होगा कि प्रेसिडेंट अपने एक साइन करके एक अध्यादेश के द्वारा, मतलब कि प्रेसिडेंट को आर्टिकल 123 के तहत ये पावर मिलता है, तो इस पावर के तहत प्रेसिडेंट चाहें तो इसको अध्यादेश जारी कर सकते हैं और उसके लिए जो टाइम मिलता है ये मिलता है छः सप्ताह का। मतलब अगली बार जब संसद बैठेगी तो उसके छः सप्ताह के अंदर अंदर आपको उसे पारित कराना ही होगा। अगला है कि भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में जीतने वाले प्रत्याशी को प्राप्त करने चाहिए। बताइए कितना? राष्ट्रपति के चुनाव अगर जीतना है तो कितना वोट मिलना जरूरी है? जाहिर सी बात है कि कुल पचास कुल पचास प्रतिशत से अधिक जितने आ, सही मत होंगे उनके पचास परसेंट से अधिक मत मिलना चाहिए अगर दो लोग चुनाव में हैं तो। अगला क्वेश्चन है कि सरकार की राष्ट्रपति प्रणाली के अधीन कार्यकारिणी के सदस्य कौन होते हैं, कौन नहीं होते हैं? क्योंकि यहाँ पे जो ऑप्शन है आप देखेंगे कि तीसरा वाला ही सही होगा, क्योंकि विधानमंडल के सदस्य उसके कार्यकारिणी में नहीं होते हैं। ठीक है, इस लोकसभा के होते हैं, तो ये सही उत्तर होगा तीसरा वाला। उपराष्ट्रपति क्या होता है, यहाँ आपको बताना है कि उपराष्ट्रपति क्या होता है। देखिए, उपराष्ट्रपति हमने आपको पहले ही बताया कि उपराष्ट्रपति किसी भी आ, सदन का सदस्य नहीं होता है, मतलब कि ना तो लोकसभा का होता है ना तो राज्यसभा का होता है, लेकिन वो हमेशा राज्यसभा के चेयरमैन के रूप में बैठता है। यानी कि सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। ये क्वेश्चन सीजीएल टायर वन 2015 में पूछा जा चुका है। तो बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से जो राष्ट्रपति वाली सरकार है, जैसे कि हमारे यहाँ है, तो ये किस तरह से बनती है, ये आपको बताना है। यहाँ पे विकल्प दिए गए हैं, बताइए। तो सही उत्तर होगा कि ये बनती है उपरोक्त सभी के द्वारा, मतलब कि इसका जो चौथा वाला ऑप्शन है ये सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति के द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल कितने सदस्य को नामित किया जा सकता है? ये क्वेश्चन डाटा एंट्री ऑपरेटर में पूछा गया है, बताइए। देखिए, राज्यसभा में बारह, लोकसभा में दो, यानी कि कुल मिलाकर के चौदह। भारत के राष्ट्रपति को किस प्रकार चुना जाता है? किस प्रकार चुना जाता है भारत के राष्ट्रपति को?
बताइए। जैसे देखिए, जो भारत के राष्ट्रपति को चुनने की सिस्टम है, इसे हम कहते हैं एकल हस्तांतरणीय वोट के द्वारा, मतलब जो हमारे यहाँ सिस्टम है उसको। ये क्वेश्चन पूछा गया था दिल्ली पुलिस एसआई 2017 में। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? काफ़ी आसान, अच्छा और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए, ये किया जाता है आर्टिकल 148 के द्वारा, मतलब कि इसी में कहा गया है। और ये जो पावर मिलता है केवल और केवल प्रेसिडेंट को मिलता है। एलडीसी परीक्षा में पूछा गया है। ये आर्टिकल याद रखिए, कई बार ये पूछे जाते हैं। भारत के राष्ट्रपति को स्वेच्छा निर्णय अधिकार प्राप्त के तहत क्या मिला है? मतलब कि जैसे आपने देखा कि कई सारे जो पावर हैं ये प्रेसिडेंट को तो मिले हैं, लेकिन वो अपने खुद से नहीं ले सकते, लेकिन कुछ अधिकार मिले हैं खुद से लेने के लिए। अब आपको बताना है कि इनमें से वो कौन है, बताइए। इनमें से होगा प्रधानमंत्री की नियुक्ति। होता क्या है इससे अच्छे से समझिए। यहाँ पे 540 लोग चुन करके आए लोकसभा में, तीन पार्टियाँ ज़्यादा ज़्यादा सीट पाई हैं। सरकार बनाने के लिए दो सौ बहत्तर प्लस होना चाहिए। जैसे कि इसने पाया है 180 वोट, ये पाए हैं 200 वोट, हो गया 380, और ये पाए हैं आपका 180, ठीक है, तो 300 दो पाँच सौ साठ, नहीं नहीं अधिक हो गया, इसको 60 कर दीजिए, ठीक है। इसके अलावा कई छोटे-छोटे लोग हैं, ये सीटें पाई गई हैं, ठीक है। एक पाए हैं 160, एक पाए हैं 180, ये हो गया 340 और ये 200, ये हो गया 500। तो इसको थोड़ा और कम करते हैं इस तरह, बाकी निर्दलीय हैं दस ठो। अब कहा जाएगा कि बताइए कि किसको स, आ, मतलब कि अब ये भी अपना प्रधानमंत्री बनाना चाहते हैं, ये भी बनाना चाहते हैं, तो किसको बनाया जाएगा? तो ये सीधे सीधे प्रेसिडेंट के ऊपर निर्भर है। प्रेसिडेंट चाहे तो इनको भी बुला सकता है, चाहे तो इनको भी बुला सकता है, या फिर चाहे तो इनको बुला दे कि भाई आप ही आइए प्रधानमंत्री बन जाइए। लेकिन होगा क्या कि 10 से 15 दिन के अंदर जो आपको डेट मिलेगा उस दिन जिनको भी बुलाया जाएगा उनको बहुमत सिद्ध करने के लिए बोला जाएगा। मतलब कि उस दिन उनके पास दो सौ बहत्तर प्लस होना जरूरी है। अब कैसे आएगा? मान लीजिए कि इनको बुला दिया गया, तो ये अब इनसे कह देंगे कि भाई आप हमको समर्थन कर दीजिए, चाहे इनसे समर्थन ले लेंगे, कोई कर देगा, बस इनका काम बन जाएगा। अगला है कि जब उपराष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में हो तो क्या होगा? इतने सारे विकल्प हैं आपके।
देखिए, जब राष्ट्रपति नहीं रहता है तो उनके जगह पे उपराष्ट्रपति काम करता है, और जब भी ऐसा होगा तो राष्ट्रपति के सभी भत्ते, उनके अधिकार उपराष्ट्रपति को मिल जाएंगे। ये वाला उत्तर सही है। अब ये किसमें है? इसमें है, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर। अध्यक्षीय सरकार में राष्ट्रपति क्या होता है? अध्यक्ष वाले सरकार में, जैसे अमेरिका में है, तो ये विधानमंडल पे आश्रित नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन है कि एक धन विधेयक कहाँ प्रस्तुत किया जाएगा? दिल्ली पुलिस का क्वेश्चन है, बताइए। देखिए, जैसे कि हमने बताया कि कोई भी कानून बनाने के लिए आपको या तो पहले उसे लोकसभा में रखना है या फिर राज्यसभा में, लेकिन अगर वो धन विधेयक है तो उसे केवल और केवल पहले लोकसभा में रखना पड़ेगा। ये इस क्वेश्चन का मतलब है। धन विधेयक वाले में राज्यसभा को उतनी पावर नहीं है, तो पहले आपको लोकसभा में पास कराना ही होगा। देखिए, ये क्वेश्चन है कि राज्यसभा का उपाध्यक्ष कौन है। ये क्वेश्चन 2014 में पूछा गया था। तो जब ये पूछा गया था तो उस समय थे पीजी कुरियन, पीजी कुरियन। अब चलिए आप बताइए कि इस समय राज राज्यसभा का उपाध्यक्ष कौन है? कौन है इस समय जब आप ये वीडियो देख रहे हैं? अपना उत्तर कमेंट करके बताइएगा कमेंट बॉक्स में। भारत के राष्ट्रपति कितनी बार वित्तीय आपात स्थिति की घोषणा कर चुके हैं? कितनी बार? तो वित्तीय आपातकाल मतलब कि आर्टिकल 360, और ये हुआ है कितनी बार बताइए? कभी नहीं, आज तक कभी नहीं। देखिए, उन्नीस सौ इक्यानवे में वित्तीय संकट हो गए थे, पूरी दुनिया में संकट आ गया था, लेकिन भारत में जो वित्त मंत्री थे मनमोहन सिंह थे, जो कि हमारे फार्मर प्रेसिडेंट भी हैं, तो उन्होंने इस स्थिति को काफ़ी अच्छे से संभाल लिया और एक बार भी 360 का प्रयोग नहीं किया गया। निम्नलिखित में से राष्ट्रपति के किस क्षमादान शक्ति के तहत दंड की प्रकृति को थोड़ा नीचा कर दिया जाता है, मतलब कि लो? यह है लघुकरण। लघुकरण, लघुकरण का मतलब यह है कि आ, किसी को मृत्युदंड की सज़ा मिली है तो उसको आजीवन कारावास कर दिए, किसी को आजीवन कारावास की सज़ा मिली है थोड़ा कम कर दिए, तो ये है। निम्नलिखित में से कौन भारत राज्य का कार्यपालक है? ये होगा राष्ट्रपति। भारत का पहला व्यक्ति राष्ट्रपति होता है। सीजीएल टायर वन का ये क्वेश्चन है। भारत के राष्ट्रपति को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये। देखिए, अगर आप इस जो सीरीज है इसको पूरा देख लेंगे तो आपके कई सारे क्वेश्चन, आपका चाहे कोई भी एग्जाम हो, क्लियर मिल जाएगा, वहाँ पे हूबहू क्वेश्चन मिलेंगे।
देखिए ये है संसद, मतलब कि देखिए राष्ट्रपति को हटाने का बस एक ही और एक ही रीजन है कि राष्ट्रपति संविधान का, संविधान को ना माने। मतलब कि जब राष्ट्रपति संविधान का अतिक्रमण कर देंगे तो उस समय राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है, लेकिन हटाने का जो पावर है केवल और केवल संसद के पास है। जब हम संसद कह रहे हैं तो लोकसभा और राज्यसभा, चूँकि संसद में लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति भी होता है, लेकिन जब मामला राष्ट्रपति पर हो तो केवल दो लोग मिलकर के उनको निपटा सकते हैं। लेकिन बड़ा प्रक्रिया है, विशेष मतों से उनको हटाना पड़ेगा। स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे, बताइए। काफी अच्छा क्वेश्चन है। स्वतंत्र भारत के सही उत्तर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 1950 में 26 जनवरी को बनाए गए और ये उन्नीस सौ बासठ तक रहे। ठीक है। भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? देखिए उप प्रधानमंत्री का पद नहीं है, संविधान में नहीं है, लेकिन बनाए जाते हैं लोग, तो बताइए कि कौन रहे पहले। जैसे अटल जी के सरकार में आपने देखा लाल कृष्ण आडवाणी थे, तो यहाँ पे पहले थे वल्लभ भाई पटेल। वल्लभ भाई पटेल थे पहले उप प्रधानमंत्री। निम्नलिखित में से किसके पास भारतीय सुरक्षा बलों पर सर्वोच्च कमान होता है, सबसे ऊंचा? देखिए अगर पूछे कि मतलब कि सुरक्षा बलों पे कमान तो सीडीएस का होता है, चीफ डिफेंस ऑफ स्टाफ, लेकिन उनसे भी ऊपर, उनसे भी ऊपर किसका होगा ये पूछा गया है। तो सर्वोच्च होता है किसके पास? राष्ट्रपति के पास। भारत के वो कौन एकमात्र दूसरे उपराष्ट्रपति हैं जिन्होंने राधाकृष्णन के बाद दूसरी अनुक्रमिक अवधि में पद प्राप्त किया? बताइए। सही उत्तर होगा डॉक्टर, बताइए, इतना तो हम बता दिए, मोहम्मद अंसारी। मोहम्मद हामिद अंसारी है। आ, ये लगभग दो बार रहे, तो ऐसा करने वाले राधाकृष्णन के बाद ये दूसरे व्यक्ति हैं उपराष्ट्रपति। निम्नलिखित में से कौन हमारे देश के दोनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है? काफी आसान क्वेश्चन है, अभी आया था ये। सही उत्तर है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है। निम्नलिखित राष्ट्रपतियों का क्रम बताइए कि कौन सा क्रम सही है। यहाँ पे कई लोगों के नाम है, आपको क्रम कौन सही है ये बताना होगा। देखिए अगर आप सबका डेट जानेंगे तो बता पाएंगे। अगर हम बात करें नीलम संजीव रेड्डी की, तो ये रहे थे सतहत्तर से लेकर के बयासी तक। ज्ञानी जैल सिंह रहे बयासी से लेकर के सतासी तक, यानी कि इनके बाद यही होने चाहिए और ऐसा होने वाला केवल एक ही विकल्प है, यानी कि आपका जो पहला उत्तर होगा यही सही हो जाएगा। सबसे पहले आ, सबसे पहले आएंगे नीलम संजीव रेड्डी सन सतहत्तर से लेकर बयासी तक, ज्ञानी जैल सिंह बयासी से लेकर सतासी तक, आ, स्वामी रामास्वामी वेंकटरमन तो ये आएंगे सतासी से लेकर बानवे तक और शंकर दयाल शर्मा बानवे से लेकर संतानवे तक। पहला ऑप्शन सही होगा। भारत के उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितने समय का होता है? आसान सा क्वेश्चन है, पाँच साल। राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है यह भी बताइए, ये भी तो आसानी है, छः साल। राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है? कभी नहीं। लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है? पाँच साल। प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितना होता है? क्या बता पाएंगे इसका उत्तर? बताइएगा। अगर हमको याद रहा तो वीडियो के लास्ट में हम इसका उत्तर बता देंगे। आपको बताना है कि प्रधानमंत्री का टाइम पीरियड कितना होता है, कितने साल, ये आपको बताना है। अखिल भारतीय सेवाओं के लिए नियुक्तियां कौन करता है? ये किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा। आगे बढ़ते हैं तो अगला है कि भारतीय संविधान, भारतीय संविधान क्या है ये पूछा गया है। तो भारतीय संविधान में किसी भी व्यक्ति को राष्ट्रपति के लिए पुनर्निर्वाचन हेतु अनुमति प्रदान की गई है। मतलब कि कोई भी व्यक्ति चाहे तो दूसरे बाद दूसरे बाद भी राष्ट्रपति बनाया जा सकता है। हालांकि ऐसा होता नहीं है, लेकिन बनाया जा सकता है। हमारे यहाँ अनलिमिटेड टाइम है, लेकिन अमेरिका में केवल दो बार है। देखिए, हमने एक क्वेश्चन पूछा था कि प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितना होता है, तो आपका उत्तर कुछ भी हो सकता है, पाँच साल, छः साल, कुछ भी। लेकिन सही उत्तर तो ये है कि प्रधानमंत्री का कोई कार्यकाल नहीं होता है। प्रधानमंत्री का कार्यकाल उतना ही है जब तक उनके पास बहुमत है। मतलब कि जब तक, जब उनके पास बहुमत खत्म तो प्रधानमंत्री खत्म। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति किसके परामर्श से संसद के सभी सत्र आयोजित करते हैं और उन्हें हटाते हैं? सही उत्तर है प्रधानमंत्री के परामर्श पे। संघीय सरकार के राजपत्रित अधिकारियों को निम्नलिखित में से कौन नियुक्त करता है और बर्खास्त करने की क्षमता रखता है? बताइए। सही उत्तर है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो लाइक करने के साथ इस ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you.